नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर से। आज हम बात करने वाले हैं स्पेस मिलिटराइजेशन के बारे में। जैसा कि आप जानते होंगे, हमारा जो अंतरिक्ष है वहाँ पर बहुत सारे सैटेलाइट्स जो हैं वो रिवॉल्व कर रही हैं अर्थ के अराउंड। बहुत सारे ऐसे मिशंस हैं जो कि यूएसए द्वारा, रशिया द्वारा, चाइना द्वारा, इंडिया द्वारा अर्थ के बाहर भेजे गए हैं। जो ये मिशंस जाते हैं, इनका मेनली फोकस क्या होता है कि अर्थ के बाहर जो भी किसी तरह की लाइफ पॉसिबल है, जैसे चांद के ऊपर बात करें तो चांद पर चांद का एटमॉस्फेयर कैसा है, वहाँ पे किस तरह की जो सॉइल है प्रेजेंट है, कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स है, क्या ऐसा पॉसिबल है कि वहाँ पर किसी तरह से जो इन्वायरमेंट है जो ह्यूमंस के रहने लायक फेवरेबल बन पाए। तो इस तरह की जो पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, ना सिर्फ चांद बाकी उसके अलावा कोई भी दूसरा प्लेनेट है अर्थ के बाहर, तो उन सब चीज़ों की एक्सप्लोरेशन के लिए, डाटा कलेक्शन के लिए चीज़ें बाहर भेजी जाती हैं। अब देखिए, जो टर्म मैं यूज़ कर रहा हूँ स्पेस मिलिटराइजेशन, उसका मतलब क्या है। जैसे कि आप जानते होंगे, तीन तरह से जो आर्मीज होती हैं देश की आप देखने को मिलती हैं। एक होती है आपकी थल सेना जो ज़मीन पर चलती है, एक पानी पर जिसको नेवी बोलते हैं, और एक आपकी एयरफोर्स जो कि आसमान से अटैक करती है। अब ये जो अटैकिंग का सिस्टम है या फिर जो वॉर का सिस्टम है, इसके अंदर एक नया एस्पेक्ट जो जुड़ता हुआ हमें नजर आ रहा है, उसमें क्या है कि ऐसा माना जा रहा है कि अब देखिए, ये जो वॉर छिड़ेगी या फिर कोई कन्फ्लिक्ट होगा, ये तीन जगहों पे इस पे होता है तो अलग बात है। लेकिन एक और चीज़ क्या नज़र आती है कि मान लीजिए कोई कंट्री ऐसी है जिसका जो वेपन है वो ज़मीन पर ना होकर, आसमान में ना होकर या फिर पानी में ना होकर अंतरिक्ष में हो। अब उससे होगा क्या, अगर मान लीजिए आपकी अर्थ है, ये आपकी अर्थ है, आप यहाँ से यहाँ तक भेजने में जो आपका कोई भी वेपन होगा उसमें जितना वक्त लगेगा या फिर प्रिसीजन जो होगा एक्यूरेट उस जगह पर फोकस कर पाना, और इस रास्ते में जाते हुए आपका जिसके ऊपर आप अटैक कर रहे हो वही अगर आपकी वेपन को मार गिराए तो उसकी पॉसिबिलिटी की बजाय अगर मान लीजिए आपकी यहाँ पर एक ऐसा वेपन है, सैटेलाइट है, और वहाँ से आप ड्रॉप करना चाहें तो ये आप यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं, और जब ये ऊपर से आ रहा होगा, बड़ी फोर्स से आ रहा होगा, तो इस चीज़ को डिटेक्ट कर पाना वो भी काफ़ी डिफिकल्ट होगा। पॉइंट यहाँ पर इतना सा है कि ये एक नया जो एरिया है डेवलपमेंट का खोल देता है स्पेस मिलिटराइजेशन जो शब्द है। इसका मतलब क्या है कि जो स्पेस आपका अंतरिक्ष है उसको मिलिटराइज करेंगे, उसके अंदर आप वेपन जो है उनको इंस्टॉल करेंगे। तो बहुत सारे जो कंट्रीज हैं ऑलरेडी इस चीज़ के ऊपर काम कर चुकी हैं। तो उसमें बात करें अमेरिका की बात करें, चाइना की बात करें, रशिया की, तो ये जो सारी कंट्रीज है ये ऑलरेडी इसके ऊपर काम कर चुकी हैं। अब ये वाला जो थ्रेट है ये बहुत सारी कंट्रीज को अभी लगने लगा है कि हो सकता है, जैसे चाइना की बात करें, चाइना ने अपना ही एक जो स्पेस स्टेशन है वो आपका बिल्ड कर रखा है। अब उस स्पेस स्टेशन में चाइना क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है किसी को खबर नहीं है। हो सकता है वो उस स्पेस स्टेशन को एज अ वेपन भी यूज़ कर सकें, बाद में किसी कंट्री के ऊपर अटैक करना हो, मान लीजिए इंडिया के ऊपर अटैक करना हो। तो ये यहाँ से टर्म निकल के आती है स्पेस मिलिटराइजेशन।
जब आप स्पेस के अंदर बहुत सारे वेपन्स जो है उनको इंस्टॉल करते हैं और किसी भी फॉर्म में कर सकते हैं, चाहे वहाँ पे मिसाइल्स हो, चाहे वो न्यूक्लियर बॉम्ब हो, किसी भी फॉर्म में आप वहाँ पे करें जो कि किसी दूसरी कंट्री को नुकसान पहुँचाने के काम आ सकते हैं। तो उसको बोलते हैं स्पेस मिलिटराइजेशन। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, in the light of the increasing militarization of the space and steady progress towards the weaponization of the space, mention the steps taken by the India to enhance its space situational awareness capabilities. कि अंतरिक्ष के अंदर जो आपका सैन्यकरण बढ़ रहा है या फिर हथियारीकरण जो बढ़ रहा है उसमें जो प्रगति हो रही है और भारत क्या, भारत की दिशा में किस तरह से प्रिपेयर्डनेस आपको नजर आएगी, कौन-कौन से जो कदम है भारत ने अभी तक उठा रखे हैं। तो देखिए, militarization of the space refers to the use of space in support of the ground, sea and air base. जैसे मैंने बताया तीन तरीके से आपकी वॉर होती है, उन तीनों तरीकों को अगर आप छोड़ दो, उसके अलावा जो स्पेस है उसको यूज किया जाए, जो पृथ्वी के बाहर का जो हिस्सा है उस, उसको अंतरिक्ष को यूज किया जाए एज अ स्पेस, जो कि क्या है मिलिट्री में, जो मिलिट्री पर्पसेस के लिए काम आएगा, मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए काम आएगा, such as the position navigation, timing, remote sensing. ये क्या होता है, एक तरीके हैं, जैसे नेविगेशन, आप, आपकी सैटेलाइट ऊपर है तो अब आपने किसी कंट्री के ऊपर अटैक करना है तो उस सैटेलाइट को क्या है आप मूव करोगे, उस कंट्री के ऊपर लेके जाओगे जहां अटैक करना है और वहां पे जो बॉम्ब है उसको गिरा दोगे। नेविगेशन के थ्रू टाइमिंग और रिमोट सेंसिंग, रिमोट सेंसिंग आपका ज्योग्राफी में आपको पढ़ने को मिलता है कि आप अंतरिक्ष में खड़े हैं या फिर आप हायर हाइट पे, एल्टीट्यूड पे, वहां से आप नज़र रख सकते हैं अपने एनिमी के ऊपर। अब देखिए, अगर मान लो इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर नज़र रखनी है तो क्या कर सकता है, बॉर्डर एरिया पे ही नज़र रख सकता है। दूसरा तरीका क्या हो जाता है कि आप अपनी सैटेलाइट लॉन्च कर दो और वो सैटेलाइट ऊपर रहेगी, उस सैटेलाइट से आप बहुत बड़े हिस्से को कवर कर सकते हो ईजिली। तो वो रिमोट सेंसिंग का काम भी एज ए यूज़ किया जा सकता है। अब एज ए जो कंट्री है भारत की अगर मैं बात करूं तो काफ़ी इम्पोर्टेंट कंट्री है देखा जाए अगर इंटरनेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन कुछ कंट्रीज ऐसी भी हैं अगर उनके पास इस तरह के कोई टेक्नोलॉजी आ सकती, आ जाती है, जैसे कि आ, मैं बात करूं नॉर्थ कोरिया की या फिर हम बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान डेफिनेटली इन सब टेक्नोलॉजी का यूज़ करेगा भारत के खिलाफ। सो ये आपका स्पेस मिलिटराइजेशन हो जाएगा। उसके बाद बात करें दिस मीन्स जो होते हैं, मतलब रिमोट सेंसिंग हो गया, टाइमिंग हो गया, नेविगेशन हो गया, जो स्पेस के थ्रू कर रहे हैं, this help the improving strategic and the battlefield surveillance and the weapon targeting. तो बैटलफील्ड जो है उसको सर्विलेंस करना, जो टारगेट है उसके ऊपर अटैक करना, इन सब चीज़ों में ये चीज़ें टेक्नोलॉजीज जो हेल्प करती हैं और इन्हीं टेक्नोलॉजीज की वजह से जो स्पेस है आपका वो मिलिटराइज होता जा रहा है। अब अगर आगे बात करें, While special weaponization, ref, uh, special, uh, special weaponization refers to the placement in the orbit of the space-based device that have a destructive capacity, here outer space itself emerges as the battleground. अब देखिए, कुछ ऐसे वेपन्स को जो कि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन लेके आ सकते हैं, आप उनको स्पेस में इंस्टॉल कर देते हैं, तो इससे क्या होगा, स्पेस अपने आप में एक बैटल ग्राउंड बन जाता है।
ठीक है, अब मान लीजिए आपने सैटेलाइट जो भी किसी भी तरह से अर्थ के बाहर क्या है वेपन जो है उनको इंस्टॉल किया, तो एक तो वो वेपन यूज हो रहे हैं एज और किसी भी कंट्री पे अटैक करने में, उसके ऊपर नजर रखने में। दूसरा, वो जगह अपने आप में एक बैटल ग्राउंड बन गया क्योंकि आपकी कंट्री का वहां पर है, किसी और का भी वहां पर है, किसी और का भी वहां पर है, तीन चार कंट्रीज का वहां पर है, तो वो अपने आप में एक बैटल ग्राउंड हो गया ना, क्योंकि वहां पे वेपन्स प्रेजेंट है। अब डेवलपमेंट्स की अगर हम बात करें कि रिसेंट डेवलपमेंट्स क्या देखने को मिली है स्पेस मिलिटराइजेशन और वेपनाइजेशन के अंदर, यूएसए ने क्या किया है, USA it has created a new military department. इन्होंने एक और मिलिट्री डिपार्टमेंट बना दिया जिसको स्पेस फोर्स का नाम दिया गया। खैर भारत ने भी ऐसा किया है, लेकिन भारत ने रिसेंटली किया है तो 2019 के अंदर। और यूएसए जो है उसका ऑलरेडी एक स्पेस फोर्स जो है डिपार्टमेंट है with an intent to strengthening its war fight capabilities. अपनी युद्ध की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए जो डिपार्टमेंट है उसको यूएसए ने बनाया है। This it has also developed various other space weapons as well as space based laser. कि यूएसए ने और कई तरह के जो वेपन्स हैं उनको डेवलप किया है। अब जो अर्थ के अंदर वर्क करें वो एक डिफरेंट चीज है, वो तो सभी कंट्रीज कर रही हैं, लेकिन इन्होंने स्पेस बेस्ड लेजर मतलब कि स्पेस के अंदर यूज की जाने वाली जो लेबर आपकी लेजर्स है उनको डेवलप करना स्टार्ट कर दिया है। These would operate in the LEO, low earth orbit. मतलब अर्थ जो है उसकी कई ऑर्बिट होती हैं, लो अर्थ ऑर्बिट होती है, उसके बाद दूसरी आपकी नजर आ जाएगी, हाइट के अकॉर्डिंगली इनको नाम दिया जाता है। तो ये जो आपकी स्पेस बेस्ड लेजर है ये लो अर्थ ऑर्बिट में ऑपरेट करेगी, आ, मतलब कि जहां पर सैटेलाइट्स आपकी घूम रही है अर्थ के चारों तरफ, वहां की बात हम कर रहे हैं, वहां पर ये किसी भी टारगेट है उसको डिस्ट्रॉय कर सकती है। ये ballistic missile during the boost phase operate in the LEO and destroyed hostile ballistic missile. तो कोई दूसरी जो कंट्री है उसकी जो बैलिस्टिक मिसाइल है उनको टारगेट कर सकती है स्पेस से ही। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर आपका अमेरिका है, ठीक है, अमेरिका के ऊपर कोई दूसरी कंट्री, मान लीजिए यहाँ से नॉर्थ कोरिया है जो, वो अमेरिका के ऊपर मिसाइल से अटैक करता है। अब नॉर्थ कोरिया के पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि उनकी कोई स्पेस के अंदर वेपन हो, अमेरिका का है तो अमेरिका क्या करेगा, स्पेस जो होगा वहीं से जो एक आपकी लेजर जो है उसके थ्रू ये जो वेपन आ रहा होगा इसको मार गिराएगा नॉर्थ में, नॉर्थ कोरिया का। तो एज डिफेंस मैकेनिज्म तो यूज किया जा ही सकता है, सारी कंट्रीज यही कहती है कि हम डिफेंस के लिए कर रहे हैं, बट सभी अगर डिफेंस से कर रहे हैं तो उनको खतरा किससे है, ये भी तो पॉइंट है। खैर, तो अगर ये डिफेंस के लिए किया जा सकता है तो ये अटैकिंग के लिए भी किया जा सकता है यूज। तो ये आपको नजर आएगा यूएसए के केस में। उसके बाद बात करें Space tracking and surveillance system. This will be constellation of the LEO sensor satellite that will track enemy missile, discriminate between the warheads, decoy and assess the outcome of the possible interpretation, interception. कि ये जो आपकी स्पेस के अंदर एक तो आपका लेजर्स लगाई जा रही है जो किसी भी दूसरी बैलिस्टिक मिसाइल आ रही है उसको टारगेट कर पाए, उसके अलावा स्पेस के अंदर ट्रैकिंग और सर्विलेंस सिस्टम भी लगाए जा रहे हैं। जब यूएसए ने आपका जो आ, आपके पाकिस्तान के अंदर जिस टाइम पर अलकायदा के जो चीफ थे उन पर अटैक किया था ओसामा बिन लादेन, उस टाइम पर उन्होंने इसी टेक्नोलॉजी का यूज किया था, space tracking and surveillance system. ये होता क्या है, जब आप आपकी जो सैटेलाइट्स होती हैं या फिर जो आपके ट्रैकिंग डिवाइस होते हैं वो स्पेस में इंस्टॉल है और उनके थ्रू आप किसी भी ज़मीन की सर्विलांस करो। उन्होंने पाकिस्तान में इसी तरह से सर्विलांस किया था, बिल्डिंग को आइडेंटिफाई किया था और फिर वहां पर अटैक किया था। तो ये चीज़ें जो है वो यूज़ की जा रही है एज अ मिलिट्री वेपन। उसके बाद देखें global strike programme. This project envision dropping sensor और bombs anywhere on the earth surface from the outer space within 30 minute response time. ये ग्लोबल स्ट्राइक प्रोग्राम क्या है कि अर्थ के ऊपर जमीन पर आसमान अंतरिक्ष से 30 मिनट के रिस्पॉन्स टाइम में, मान लीजिए यूएसए के ऊपर अटैक होता है, उस केस में यूएसए विद इन 30 मिनट्स स्पेस से एक एटॉमिक बॉम्ब या फिर न्यूक्लियर बॉम्ब जो है उसको जमीन पर गिरा देगा किसी भी लोकेशन पे। आप खुद सोच के देखिए, अगर ये अर्थ है, यहां से यहां टारगेट करना, यहां से यहां टारगेट करना, इट विल टेक टाइम और इसके अंदर बहुत सारी पॉसिबिलिटीज है कि आपका जो, जो वेपन आप यूज कर रहे हो उसको एनिमी कंट्री टारगेट कर ले। लेकिन जब आप किसी चीज को आसमान से भेजोगे तो पहली बात तो यहां पर भेजना हो चाहे यहां पर भेजना हो, एरिया बहुत बड़ा कवर किया जा सकता है इजीली और कहीं पर भी आसानी से अपना वेपन जो है उसको ड्रॉप किया जा सकता है। तो ये सब चीजें जो है यूएसए वो कर रहा है। बात करें चाइना की, तो चाइना भी काफी अच्छी प्रोग्रेस कर रहा है इस चीज में। China is making serious advances in weaponizing outer space, creating fourth frontier of the war. Fourth कैसे होगा? जमीन, आसमान और पानी के बाद ये चौथा फ्रंटियर होगा जहां पर लड़ाई लड़ी जाएगी। In the space, making a stride in the ICBM program. ICBM का मतलब है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स। ये इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है ना, मिसाइल्स की रेंज होती है, कोई दस हजार की है, किसी की बीस है, किसी की तीस है। ये आईसीबीएम वो आपकी मिसाइल्स है जो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में मार करने में क्षमता रखती हैं। यहाँ यूएसए है, आप मान के चलिए यहाँ पर आपका जापान है, वैसे दोनों फ्रेंडली कंट्री है, बट एग्जाम्पल के तौर पे जापान अगर चाहे तो यूएसए पे अटैक कर सकता है इस साइड से भी, और चाहे तो पैसिफिक वाली साइड से वहां से जाके भी। तो ये इंटरकॉन्टिनेंटल मतलब एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में अटैक करने वाली ये मिसाइल्स जो होती हैं बहुत पावरफुल होती है, काफी बड़ा डिस्टेंस जो है वो कवर करती हैं। तो ये चाइना के द्वारा डेवलप की जा रही है।
It is also developing its Tiangong space station with the intent to establish its permanent presence in the moon. Tiangong एक स्पेस स्टेशन चाइना जो है उसे डेवलप कर रहा है। ये परमानेंट स्टेशन होगा, जैसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है उसमें कई कंट्रीज का कंट्रीब्यूशन है। टियांगोंग स्पेस स्टेशन चाइना का खुद का पर्सनल स्पेस स्टेशन है जो कि अंतरिक्ष में रहेगा और परमानेंट प्रेजेंस जो होगा वो रख सकता है ये चाइना मून पर भी अर्थ पे भी। अब देखिए मून और अर्थ के बीच में अगर आपका एक परमानेंट स्पेस स्टेशन होगा तो आप इजीली मून पे अर्थ पे जो आना जाना है वो कर सकते हो with advance of the technology. खैर बात करें फ्रांस की, ये successfully conducted its first space military exercise 2021। अब देखिए स्पेस मिलिट्री एक्सरसाइज पहले जमीन पे हो रही थी, नेवी पे हो रही थी, एयरफोर्स की हो रही थी। अब ये आपको आसमान में भी देखने को मिलेगी, आसमान इन द सेंस अंतरिक्ष में मिलिट्री एक्सरसाइज, जिसका नाम है एस्ट्रेक्स, और ये 2021 में की गई थी, फ्रांस के द्वारा कंडक्ट करवाई गई थी। तो ये मिलिट्री एक्सरसाइज अब आपकी स्पेस में भी होने लग गई है। तो ये एक नई डेवलपमेंट देखने को मिल रही है हमें। आगे अगर बात करें इन सब चीजों के बीच में इंडिया का क्या स्टांस है या फिर इंडिया क्या कर रहा है, तो पहली चीज स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस एक प्रोग्राम है गवर्नमेंट का जो स्टार्ट किया गया है, जिसके अंदर प्रेडिक्ट करना है कि इंडिया के ऊपर कोई भी खतरा होता है स्पेस से, उस चीज को प्रेडिक्ट करना है और उसको असेस करना है। उसके बाद बात करें इंडिया की गवर्नमेंट के द्वारा एक एजेंसी भी बनाई गई है जो कि डिफेंस स्पेस एजेंसी है, क्रिएटेड इन 2019। ये सपोर्ट करेगी किस चीज को, डिफेंस स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ये एक अलग आपकी जैसे डीआरडीओ है ना, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, उसी तरह से ये आपका DSRO, defence space research organisation, जो स्पेसिफिकली काम करेगा स्पेस के ऊपर और डिफेंस के ऊपर और जो भी चीजें चाहिए हैं इंडिया को वहां पर उन चीजों के ऊपर। Has been tasked with operating space warfare, अंतरिक्ष के अंदर जो लड़ाई होगी, space intelligent assets, intelligent assets का मतलब वही सर्विलांस वाला, उन सब चीजों के ऊपर ये आपका डीएसआरओ वर्क करेगा। डीएसआरओ मतलब defence space research organisation, created in 2019, geared towards facilitate development of the civilian space technology for the military purposes. Directly military जो पर्पसेस है उनके लिए इस डिपार्टमेंट का यूज किया जाएगा। इंडिया का एक मिशन शक्ति भी था, वो वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपकी एंटी सैटेलाइट मिसाइल टेस्ट था जो इंडिया ने किया था और इंडिया का, इंडिया को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज भी किया गया था दूसरी कंट्रीज की तरफ से। एक्चुअली में इसमें होता क्या है, मान लीजिए ये भारत है, ठीक है, भारत के अंदर अटैक होता है किसी तरह से, तो मान लीजिए जम्मू कश्मीर में कोई अटैक हो रहा है और मिसाइल के थ्रू हो रहा है, और ये मिसाइल किसी कॉन्टिनेंट से नहीं आ रही है, ये मिसाइल आ रही है अंतरिक्ष से। जैसे अब बहुत सारी कंट्रीज ने अंतरिक्ष के अंदर अपने वेपन बना लिए, तो ऊपर से मान लीजिए कोई मिसाइल आ रही है, तो उस केस में किस तरह से टारगेट करेंगे? उस केस में इंडिया की जो शक्ति मिसाइल के अंदर जो एंटी सैटेलाइट मिसाइल है, ये टारगेट करेगी उस मिसाइल को और उसको क्या करेगी, खत्म करेगी, टारगेट करेगी, डिस्ट्रॉय कर देगी। तो ऐसा करने वाली जो भारत है वो चौथी कंट्री बन जाती है, fourth country after USA, Russia and China. Next अगर बात करें first integrated space warfare exercise, जैसे मैंने आपको बताया 2019 के अंदर क्या है, ये ट्राई एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट की गई थी using communication reconnaissance satellites to integrate intelligence and fire across the range of Indian military assets against the background of the existing threat. कि जो ऑलरेडी ये थ्रेट्स आ रहे हैं निकल के, उनको, उनके ऊपर चेक रखने के लिए ये जो एक्सरसाइज है भारत के द्वारा ये की गई थी 2019 के अंदर, ताकि कोई बाहर से अगर किसी तरह का कोई अटैक होता है तो उस चीज़ को टारगेट जो है इंडिया को बचाया जा सके। So in the light of the increasing space weaponization as the mutual suspicion threat to the scientific mission and the threat to the space debris are on rise, India should. So जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं जो इंक्रीज हो रहा है आपका जो वेपनाइजेशन है स्पेस के अंदर वो, और जो चैलेंजेस इंक्रीज हो रहे हैं उन सब चीज़ों को देखते हुए जो इंडिया है should partner with the like minded countries. ऐसी कंट्रीज के साथ इंडिया को कोऑपरेशन करना चाहिए जो एक्चुअली में जो ये वेपन्स है उनको डिफेंस पर्पसेस के लिए ही यूज़ करें, अटैकिंग के लिए ना यूज़ करें। On the other end India should also articulate its space security policy to harness the country's immense defence potential. और दूसरी तरफ भारत को ये भी ध्यान रखना चाहिए कि किस तरह से जो भारत, क्योंकि बड़ा कंट्री है, चारों तरफ जो दुश्मनों से घिरा हुआ है, तो उस चीज़ में भी इंडिया को ध्यान रखना चाहिए कि वो किस तरह से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता है ये जो भी प्रॉब्लम जो क्रिएट हो रही है उनकी वजह से। तो आगे अगर बात करें हमारे goyala classes की तरफ से आपके टी और एटीओ के लिए 2999 का एक प्रीमियम लेक्चर्स जिस तरह से आपको पढ़ाया जा रहा है ऐसे ही लेक्चर्स जो आपको मिलेंगे इस कोर्स के अंदर 2999 का। इसमें आपके सारे सब्जेक्ट कवर करवाए जाएंगे इंक्लूडिंग आपका हरियाणा जो जीके है वो भी। आप इन कोर्सेज के एक्सेस के लिए हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं goyala classes, जो प्ले स्टोर पे आपको मिलेगी। उसके अलावा अगर आप चाहें तो हमारे Test Series को भी बाय कर सकते हैं। 2999 की Test Series है, इसके अंदर आपको क्वेश्चंस मिलेंगे और आंसर्स होंगे, आपकी कॉपी चेकिंग होगी। अगर आप कॉम्बो चाहते हैं तो सेवन ट्रिपल नाइन का ये कॉम्बो है, इसमें अंदर आपको Test Series, बुकलेट्स और जो आपके लेक्चर्स है वो सब कुछ दिया जाएगा इंक्लूडिंग अकाउंट्स। आप इसे भी कर सकते हैं। सो, अगर आपको किसी भी और तरह की इन्फॉर्मेशन चाहिए इन कोर्सेज के बारे में तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही है, धन्यवाद।